सर मेरे फादर को Neuro degenerative disease है पिछले पंद्रह साल से और वो स्लोली पैरालाइज की तरफ मूव हो रहे हैं। और तो डॉक्टर डायग्नोज नहीं कर पा रहे, सर्जरी भी करवा ली है स्पाइनल कॉर्ड की, उसके बाद भी बढ़ रही है।
हाँ।
पिछले छह साल हो गए सर्जरी कराए, अब वो धीरे धीरे वाकर पे आ गए हैं सर।
तो देख, हाँ, ये तो इसको पता है क्या कहते हैं? अगर आप डॉक्टरों से पूछोगे, इसको कहते हैं प्रोग्रेसिव डिसऑर्डर।
जी सर।
प्रोग्रेसिव होता है। प्रोग्रेसिव माने का अ, मतलब क्या होता है? ये खराब से खराब ही होता जाएगा, क्योंकि वो रिवर्स करने का उनके पास में कोई तरीका है नहीं।
जी सर।
मेडिसिन से तो ये खराब से खराब ही होगा,
जी सर।
और कोई तरीका नहीं। तो क्या इसको कैसे ठीक करेंगे? आप कुंभक उनको करवाइए, उनको थोड़ा कन्विंस कीजिए और उनको थोड़ा सपोर्ट दीजिए, वो अपने आप इंडिपेंडेंट हो जाएँगे। बहुत बड़ी मदद कर।
जी सर, वो प्राणायाम प्राणायाम कर रहे हैं सर पंद्रह साल से पिछले, लेकिन कोई इफेक्ट नहीं पड़ा सर।
देखो, प्राणायाम कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे, प्राणायाम तो कोई डिजीज रिवर्सल के लिए डिजाइन नहीं हुआ ना।
जी सर।
प्राणायाम किसके लिए बना है बताइए? अष्टांग योग या फिर योग पद्धति में प्राणायाम एक अंग है,
जी सर।
है ना? तो कोई भी प्राणायाम जो है वो मुक्ति, मोक्ष, एनलाइटनमेंट, समाधि, सेल्फ रियलाइजेशन, निर्वाण, कैवल्य, इसकी तरफ में डायरेक्टेड होता है।
जी सर।
जैसे अष्टांग विन्यास योग भी अगर आप देखेंगे, पतंजलि का जो अष्टांग योग है उसके अंदर देखेंगे तो यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि। क्या मिलेगा? योगा की फैक्ट्री से समाधि मिलेगी। तो आपको उनको समाधि करवाना है क्या? समाधि पे ले जाना है?
नहीं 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 सर, सिक्सटी एट ईयर्स है उनकी एज सर।
तो आप एम्पावर
तो सर अभी वो वाकर पे हैं, कर सकते हैं सर वो?
बिल्कुल कर सकते हैं। वॉकर पे वॉकर छूट जाएगा, ये थोड़े दिन करेंगे तो वॉकर की जरूरत नहीं पड़ेगी। और फिर क्या है, इंडिपेंडेंट हो जाए।
जी सर, मैं, मैं स्टार्ट करूँ। जी सर।
सबसे अच्छी चीज क्या होगी? कोई भी देखिए, ये सबकी सभी के लिए बोल रहा हूं मैं, आपके जीवन का एक लक्ष्य तो होना चाहिए कि आप उम्र बढ़ते बढ़ते किसी पर डिपेंडेंसी आपकी ना रहे। नहीं तो क्या होता है, नहीं तो आपको तो तकलीफ होती होती है, जिस पर डिपेंडेंट है उनको भी तकलीफ होती है। और अपने शरीर को एम्पावर रखना जब तक मृत्यु ना हो जाए, ये सबसे पहला कर्तव्य है हर एक इंसान का।
जी sir.
तो आपके शरीर की एफर्ट मेकिंग एबिलिटी, जोर लगाने की क्षमता को कम ना होने दें। और जोर कैसे लगाते हैं? कुंभक से लगाते हैं। कोई भी जोर सांस रोक के ही लगाते हैं, तो वो कमजोर ना होने दें, ये ध्यान रखें। तो आप इंडिपेंडेंट रहेंगे, किसी पे डिपेंडेंसी नहीं होगी, और आपके डिजीज जो हैं जितने भी हैं वो रिवर्स होंगे, कम से कम इस लेवल तक आ जाएंगे कि आपको किसी चीज की सपोर्ट की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये जरूरी है।
Thank you sir.